नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India Public Khabar में और मैं हूं अजय सिन्हा। दोस्तों, बीजेपी के विधायक ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा दी है, क्योंकि एक ऐसा मामला सामने आया है जिसके बाद अब विपक्ष को एक बड़ा मौका मिल गया है बीजेपी की uttar pradesh सरकार को घेरने का। दरअसल बीजेपी के विधायक ने uttar pradesh की पुलिस, यानी यूं कहें कि जो कमिश्नरेट पुलिस है, उस पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं, एक लेटर जारी कर दिया है। क्या है पूरा मामला मैं आपको बताता हूं। दरअसल आगरा में बीजेपी के विधायक हैं जीएस धर्मेश, उनका एक लेटर वायरल हो रहा है जिसमें सीधे तौर पर गंभीर आरोप पुलिस पर लगाए गए हैं। विधायक ने कहा है कि पुलिस कमिश्नरेट नहीं बल्कि कमीशन का रेट है, यानी बेहद गंभीर आरोप लगाए गए हैं। जीएस धर्मेश इस समय आगरा छावनी के विधायक हैं। उनका दावा है कि पुलिस जीरो टॉलरेंस की नीति को पलीता लगा रही है। इस संबंध में उनका लेटर वायरल हो रहा है। उन्होंने क्या लिखा, यानी पूर्व मंत्री भी हैं और बीजेपी के मौजूदा विधायक हैं। उन्होंने लिखा, आगरा के वरिष्ठतम वरिष्ठ पुलिस अधिकारी और कुछ एसीपी uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अपराधों पर जीरो टॉलरेंस की सोच को पलीता लगा रहे हैं। भूमाफियाओं और अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के बजाय उन्हें संरक्षण प्रदान कर रहे हैं। विधायक जीएस धर्मेश ने लिखा, न्यायालय से गैर जमानती वारंटियों को गिरफ्तार करने के पश्चात उन्हें छोड़ा जा रहा है। बीजेपी के दायित्ववान कार्यकर्ताओं पर अनावश्यक गंभीर धाराएं लगाकर उन्हें जेल भेजा जा रहा है। न्यायालयों से पुलिस की लचर पैरवी के कारण अपराधियों, बलात्कारी और भूमाफिया आए दिन कोर्ट से बरी हो रहे हैं। बीजेपी के विधायक जीएस धर्मेश का लेटर बुरी तरह से वायरल हो रहा है और uttar pradesh की राजनीति में एक बड़ा भूचाल आ गया है। यानी विपक्ष अब बीजेपी की सरकार को, या यूं कहें uttar pradesh की योगी आदित्यनाथ सरकार को घेर रहा है। मीडिया लाइंस क्या हैं, न्यूज लाइंस क्या है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। ईटीवी भारत ने लिखा है, आगरा पुलिस कमिश्नरेट नहीं कमीशन का रेट। भाजपा विधायक डॉक्टर जीएस धर्मेश ने अपनी ही सरकार में पुलिस पर उठाए सवाल। अंदर लिखा है, आगरा छावनी से भाजपा विधायक डॉक्टर जीएस धर्मेश ने आगरा कमिश्नरेट पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए हैं। भाजपा विधायक डॉक्टर जीएस धर्मेश ने आरोप लगाए कि पुलिस मनमानी कर रही है। वहीं दैनिक जागरण की खबर है जिसमें लिखा है, आगरा न्यूज कमिश्नरेट नहीं कमीशन की रेट। विधायक डॉक्टर जीएस धर्मेश ने अपनी ही सरकार में पुलिस के खिलाफ खोला मोर्चा। अमर उजाला की खबर है कि भाजपा विधायक ने खोला पुलिस के खिलाफ मोर्चा, कहा कमिश्नरेट नहीं बल्कि कमीशन का रेट, मेरे पास सबूत है। पर्दाफाश पोर्टल है, उसने लिखा आगरा की पुलिस कमिश्नरेट नहीं बल्कि कमीशन रेट हो गई है। भाजपा विधायक ने अपनी सरकार के खिलाफ खोला मोर्चा। एबीपी की न्यूज है, यानी समझिए कि इस वक्त uttar pradesh की मीडिया में यह खबर छाई हुई है पूरी तरह से। एबीपी की न्यूज है, पूर्व मंत्री और विधायक, बीजेपी विधायक का दावा, आगरा पुलिस कमिश्नरेट नहीं कमीशन का रेट। विधायक जीएस धर्मेश ने लिखा कि गैर जमानती वारंटियों को गिरफ्तार करने के पश्चात उन्हें छोड़ा जा रहा है। बीजेपी के दायित्ववान कार्यकर्ताओं पर अनावश्यक गंभीर धाराएं लगाकर उन्हें जेल भेजा जा रहा है। अब इस मामले में राजनीति होनी थी तो akhilesh yadav ने भी बीजेपी की सरकार पर जोरदार हमला बोला है। वहीं akhilesh yadav ने भी इस पर ट्वीट करते हुए योगी सरकार को जमकर घेरा है। उन्होंने ट्वीट करके क्या लिखा वो मैं आपको बताता हूं। लिखा, uttar pradesh के माननीय मुख्यमंत्री जी कम से कम अब तो अपने शासन प्रशासन को एक कुशासन को स्वीकार कर लीजिए, क्योंकि अब तो आपके ही विधायक पुलिस कमिश्नरेट को कमीशन रेट की उपाधि से सुशोभित कर रहे हैं। अब क्या इस आलोचना के बाद आप उन पर भी एफआईआर लिखवाएंगे या बुलडोजर का डर दिखलाएंगे? भाजपा राज में कमिश्नरेट दरअसल करप्शनरेट बन गए हैं, कमिश्नरेट वसूली का विकेंद्रीकरण है। वहीं akhilesh yadav के ट्वीट पर भी जो और, अ, ट्विटर यूजर उनकी बाण आ गई। श्यामलाल पाल हैं जो प्रदेश अध्यक्ष हैं सपा के, समाजवादी पार्टी के, उन्होंने लिखा भाजपा राज में कमिश्नरेट दरअसल करप्शनरेट बन गए हैं, कमिश्नरेट वसूली का विकेंद्रीकरण है, भाजपा मतलब भ्रष्टाचार। ममता नाम की ट्विटर यूजर है, वो लिखती हैं आपने जो आलोचना की है वह uttar pradesh सरकार और उसके प्रशासन के कामकाज पर एक गंभीर टिप्पणी है। विधायक द्वारा पुलिस कमिश्नरेट को कमीशन रेट कहना भ्रष्टाचार के आरोपी की ओर इशारा करता है और ये आरोप प्रशासनिक ढांचे की विश्वसनीयता पर सवाल उठाते हैं। ऐसी आलोचना लोकतंत्र का हिस्सा है, अगर वे तथ्यों पर आधारित है तो सरकार को उनकी जांच करनी चाहिए। वहीं दिनेश पटेल नाम के ट्विटर यूजर हैं, उन्होंने लिखा कि फिर भी आदरणीय मुख्यमंत्री जी इस बात को नहीं मानेंगे। मुख्यमंत्री जी को यह पता है कि हमारे शासनकाल में भ्रष्टाचार हो रहा है, लेकिन हिंदू मुसलमान और बुलडोजर जैसे कृत्यों से जीतना चाहते हैं चुनाव। मुख्यमंत्री जी सबसे बड़ी बात है जनता अब जागरूक हो गई है, अब कोई छलावा में नहीं आएगा। यानी डॉक्टर जीएस धर्मेश का, बीजेपी विधायक डॉक्टर जीएस धर्मेश का जो पत्र है उसने uttar pradesh की राजनीति को गर्मा दिया है। बीजेपी विधायक ने अपनी ही सरकार में मौजूदा पुलिस व्यवस्था पर एक तरह से बड़ा सवालिया निशान खड़ा किया है और सीधे तौर पे कहा है कि कमिश्नरेट पुलिस नहीं बल्कि कमीशन का रेट है। अब यह मामला जो है uttar pradesh की राजनीति में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। समाजवादी पार्टी को एक बड़ा मौका मिला है भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश सरकार को घेरने का। अब देखते हैं कि इसके जवाब में बीजेपी की तरफ से क्या जो है बयान सामने आता है, किस तरह से इस बात को, इस आरोपों का खंडन किया जाता है, समाजवादी पार्टी के akhilesh yadav के बयान का जो है जवाब दिया जाता है। देखने वाली बात होगी। बहरहाल बीजेपी विधायक ने अपनी ही सरकार की टेंशन एक तरह से कहें तो बढ़ा दी है। दोस्तों इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, क्या मानते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, खूब शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। धन्यवाद।